Hello guys, welcome back to another video. तो इस वीडियो में हम मैं बताने वाला हूं आपको कि आप MODS कैसे इंस्टॉल कर सकते हो Euro Truck Simulator 2 में। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस यहाँ पे तीन टाइप्स के मॉड आते हैं। एक तो आते हैं सिंगल मॉड की फाइल, और दूसरा, दूसरा टाइप होता है कि वो मतलब जिनको प्रॉपरली ऑर्डर में लगाने के होते हैं वो वाली मॉड फाइल्स, और तीसरा टाइप होता है कि जो स्टीम के वर्कशॉप में जाके जो हम मॉड डाउनलोड करते हैं वो। तो ये टोटल तीन टाइप है MODS, अ, इंस्टॉल करने के, और मैं इस तीनों टाइप्स आपको दिखाऊंगा एकदम प्रॉपर तरीके से। आप स्टेप्स को फॉलो कर दीजिए। तो गाइज सबसे पहला टाइप हम जो देखेंगे जो कि है MODS की सिंगल फाइल जो होती है उसको कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो आपको दिस पीसी ओपन करना है, उसके बाद जाना है डॉक्यूमेंट्स, उसके बाद जाना है Euro Truck Simulator 2, और उसके बाद जाना है आपको मॉड फोल्डर में। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने डाउनलोड ऑलरेडी कर चुकी है वोल्वो एफ एच सिक्सटीन की इंटीरियर मॉड फाइल। तो यहाँ पे जो भी मॉड फाइल रहेंगी गाइज वो डॉट एस सी एस करके एक्सटेंशन वाली फाइल रहेगी, ओके। अदरवाइज आपका मॉड एक्टिवेट नहीं हो पाएगा। तो डॉट एस सी एस फाइल जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो इंटीरियर वाली मॉड फाइल है, यहाँ पे डाउनलोड करने के बाद आपको बस मॉड फोल्डर में कॉपी पेस्ट करनी है और उसके बाद आपको आपका गेम ओपन करना है। गेम ओपन करने के बाद आपको बस मॉड मैनेजर में जाना है गाइस, और जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कि मैंने जो वोल्वो की इंटीरियर वाली मॉड फाइल डाली थी हमने मॉड फोल्डर में, आप यहाँ पे देख सकते हो कि मॉड मैनेजर में आपको वो विजिबल होगी। बस आपके, अ, मॉड मैनेजर के अंदर जाने के बाद आपको बस इसको डबल क्लिक करना है और यहाँ पे एक्टिव MODS का सेक्शन जो होगा वहां पे आपको आपकी मॉड फाइल दिख जाएगी। उसके बाद आपको सिर्फ कंफर्म चेंजेस करना है और यहाँ पे कंटिन्यू गेम करना है। कंटिन्यू गेम करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे ऑलरेडी मेन गेम में घुस चुका हूं और यहाँ पे हमने वोल्वो की इंटीरियर मॉड फाइल डाली थी। तो चेक करते हैं कि वो मॉड प्रॉपर लेवल पे एक्टिवेट हुआ है कि नहीं। यहाँ पे कॉकपिट व्यू में जाऊंगा मैं और जैसे कि आप देख सकते हो गाइस, वोल्वो का इंटीरियर मॉड हमारा एक्टिवेट हो चुका है और प्रॉपर तरीके से काम भी कर रहा है। तो इस तरीके से आप टाइप 1 मतलब पहले टाइप की सिंगल मॉड फाइल कैसे एक्टिवेट करने हैं हमने ये देखा। अभी चलते हैं दूसरे टाइप की ओर। तो सेकेंड टाइप है गाइस मल्टीपल मॉड फाइल्स को कैसे इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट एग्जांपल है वो है प्रोमॉड्स, और प्रोमॉड्स को इंस्टॉल करने के लिए आपको ये 7 फाइल्स की बहुत ही जरूरत पड़ेगी, अदरवाइज आपके प्रोमॉड्स गेम में लोड नहीं हो पाएंगे।
प्रोमोड्स इंस्टॉल करने के लिए आपको इन जिन सात फाइल्स की जरूरत पड़ेगी आपको उनको कॉपी पेस्ट करना है मॉड के फोल्डर में, और यहाँ पे आपको कॉपी पेस्ट करने के बाद जस्ट आपको गेम ओपन कर देने का है। प्रोमोड्स की सारी फाइल्स कॉपी पेस्ट करने के बाद आपको बस वापस मॉड मैनेजर में जाना है और उनको प्रॉपर तरीके से ऑर्डर में लगाना है। ये सबसे बेस्ट एग्जांपल है प्रोमोड्स का, क्योंकि उसमें टोटल सात फाइल्स आती है और उनको ऑर्डर में कैसे लगाना है वो मैं बताऊंगा। सबसे पहले आएगा पैकेज थ्री, उसके बाद package two, then package one, then media, then map, definition and assets. तो ये सात फाइल्स इस ऑर्डर में जाएंगी और आप अगर कोई भी मॉड की फाइल को ऊपर नीचे करना चाहोगे तो यहाँ पे इंक्रीज डिक्रीज का ऑप्शन है और यहाँ पे आपको ऑर्डर बिल्कुल भी गलत नहीं करनी है गाइस। तो ये सिंगल प्लेयर के लिए ये सात फाइल्स जरूरी है। और अगर आपको कॉन्वॉय मोड खेलना है तो आपको प्रोमोड्स डेफिनेशन पैकेज को बाहर निकालना पड़ेगा और यहाँ पे ProMods 2.63 कॉन्वॉय मोड सपोर्ट ये फाइल को आपको उस डेफिनेशन पैकेज के फाइल के जगह पे डालनी पड़ेगी। तो आप सोच रहे होंगे कि ये फाइल तो हमारे पास नहीं है, तो ये फाइल हमने ली है स्टीम वर्कशॉप से, जो कि मैं इस वीडियो में आगे भी बताऊंगा कि वो कैसे डाउनलोड करेंगे और कैसे एक्टिवेट करेंगे उसको। अभी हम इसको एक्टिवेट करेंगे, कंफर्म चेंजेस करेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू गेम करेंगे। तो जैसे कि गाइज हमने कंफर्म चेंजेस करने के बाद हमारा गेम ओपन हो चुका है और हमको ये देखना है कि हमारे प्रोमोड्स प्रॉपर तरीके से एक्टिवेट हुए कि नहीं। तो यहाँ पे हम वर्ल्ड मैप में जाएंगे और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि प्रोमोड्स का पूरा का पूरा मैप हमारे गेम में पूरा का पूरा लोड हो चुका है। जहाँ जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आइसलैंड वगैरह है और यहाँ पे स, अ, सबसे फेमस किरकिनस सिटी वगैरह है। तो इसका मतलब यह है कि हमने प्रोमोड्स प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल कर लिया गया है गाइस। तो बस इसमें बस एक ही कंडीशन आपको फुलफिल करनी है, जो कि है आपके पास सात मैप डीएलसी होना बहुत ही जरूरी है, नहीं तो आपके प्रोमोड्स वर्क नहीं करेंगे गाइस। तो उसके लिए आपको अगर आप प्रोमोड्स इंस्टॉल करने के पहले अगर आपको ये देखना है कि आपके पास सात मैप डीएलसी है कि नहीं, तो आपको पहले एग्जिट का बटन दबाना पड़ेगा, उसके बाद लॉन्च पैड में जाना पड़ेगा, उसके बाद आप जाओगे डीएलसी ब्राउजर में, उसके बाद आप डाउनलोडेबल कंटेंट ब्राउजर जो कि डीएलसी ब्राउजर बोलेंगे हम इसको, और उसके बाद जाओगे फिल्टर में और उसके बाद आप चेक करोगे मैप्स में। तो जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास ऑलरेडी सातों के सात मैप डीएलसी अवेलेबल है और इंस्टॉल्ड है, इसलिए मेरा प्रोमोड्स एक्टिवेट हो चुका है गाइस। अगर आपके पास सातों मैप डीएलसी नहीं है तो आपके प्रोमोड्स एक्टिवेट नहीं होंगे।
जैसे कि मैंने बताया था, हमने ये ProMods 2.63 कॉन्वॉय मोड सपोर्ट की मॉड फाइल हमने स्टीम वर्कशॉप से ली थी। तो स्टीम वर्कशॉप क्या है? स्टीम वर्कशॉप आप विजिट कर सकते हो Euro Truck Simulator के स्टीम पेज पे जाकर, और वहां पे आपको वेरियस MODS मिलेंगे, map mod, truck mod, car mod, bus mod, anything you want to play. तो गाइज बस वो विजिट करने के लिए या फिर उसको एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा स्टीम वर्कशॉप पे। स्टीम वर्कशॉप में क्लिक करने के बाद आपको वो डायरेक्टली स्टीम के वेब स्टोर पे लेके जाएगा, बट वो ब्राउजर में खुलेगा और आपको वहां पे लॉगिन करना पड़ेगा। तो मेरा सजेशन ये है कि आप स्टीम क्लाइंट डाउनलोड कर लीजिए और उसमें आप लॉगिन कर लीजिए। वो करने के बाद आपको स्टीम क्लाइंट ओपन करना है और वहां पे सर्च करना है Euro Truck Simulator 2, और जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे फर्स्ट सजेशन आ चुका है Euro Truck Simulator 2 का, और वहां पे आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है और यहाँ पे विजिट द वर्कशॉप पे क्लिक करना है। और जैसे कि आप देख सकते हो गाइज, ये है Euro Truck Simulator 2 का वर्कशॉप। तो यहाँ पे आपको कोई भी मॉड चाहिए होगा तो आप इधर से आप वो डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि हमने वो डाउनलोड किया था ProMods 2.63 कॉन्वॉय मोड सपोर्ट की मॉड फाइल। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे प्रोमॉड्स और यहाँ पे एंटर करेंगे, और यहाँ पे हमने ऑलरेडी वो फाइल डाउनलोड करी हुई थी। अगर हमको दूसरी कौन सी फाइल डाउनलोड करनी है तो आपको बस यहाँ पे समझो ये नो ब्लूम प्रोमॉड्स इनेबल चाहिए, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे बस आपको सब्सक्राइब का बटन दबाना है। ओके गाइस, जैसे कि मैंने ऑलरेडी ProMods 2.63 कॉन्वॉय मोड सपोर्ट को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुका हूं, इसलिए वो वहां पे मॉड मैनेजर में ऑलरेडी मुझे दिख रहा है। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपको मॉड मैनेजर में मॉड नहीं दिखेगा। जैसे ही आप स्टीम वर्कशॉप से कोई भी मॉड को सब्सक्राइब करते हो तो आपके MODS यहाँ पे विजिबल होंगे, जो कि मॉड मैनेजर में, और यहाँ पे आपको स्टीम वर्कशॉप का जो लोगो दिख रहा है वही लोगो आपको सेम MODS के थंबनेल में दिख जाएगा। जैसे कि ये देखो, ये भी मॉड वर्कशॉप से लिया गया है, सेम इधर भी गाइस। तो सारे MODS जो भी वर्कशॉप से हमने सब्सक्राइब किए यहाँ पे आपको लोगो वगैरह दिख जाएंगे। तो आपको डिफरेंशिएट करना बहुत ही इजी हो जाएगा। जैसे कि हमने ये फाइल्स कॉपी पेस्ट करी थी तो इधर स्टीम वर्कशॉप का लोगो नहीं है, तो ये मेन डिफरेंस है गाइस। बाकी, अ, मॉड एक्टिवेट करने की प्रोसेस सेम है, आपको बस इनएक्टिव करना है तो आपको इसको डबल क्लिक करना है, अगर इसको एक्टिवेट करना है तो आपको इधर डबल क्लिक करना है और इनको प्रॉपर ऑर्डर में लगाना है। मल्टीपल फाइल्स के लिए प्रॉपर ऑर्डर और सिंगल फाइल के लिए single mod file. That's it guys.
कोई भी मॉड इंस्टॉल करने के बाद आप मेक श्योर करिए कि आप कंफर्म चेंजेस जरूर करें और कंटिन्यू गेम करके आपके मॉड्स जो भी इंस्टॉल करे हुए हैं वो प्रॉपरली एग्जीक्यूट हो रहे कि नहीं वो चेक करें। तो गाइज ये थी सारी इंफॉर्मेशन MODS कैसे इंस्टॉल करने हैं उसके बारे में। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो इस वीडियो के नीचे जरूर कमेंट करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना और शेयर कर, जरूर कर देना दोस्तों के साथ। And last but not least, channel को सब्सक्राइब करे बिना जाने का नहीं। तब तक के लिए tata bye bye, take care, love you, see you in the next video.